जय हिंद फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अड्डा 24/7 आईएएस। सिद्धार्थ भैया के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आखिर कौन सा है वो एक करोड़ का प्रश्न? आखिर कौन सा प्रश्न है सात करोड़ का जो कि जसकरण नहीं जीत पाए? जसकरण के बारे में तो आपको पता ही होगा, देश भर में इनकी चर्चा चल रही है। Kaun Banega Crorepati में जसकरण ने धूमधाम से एक करोड़ रुपए जीतकर पूरे पंजाब और पूरे भारत का और पूरे यूपीएससी एस्पिरेंट्स का मान बढ़ाया है। अब जसकरण कौन है, इसके लिए हमने एक वीडियो बनाई थी डिटेल में, वो इस वीडियो के एंड में अटैच कर देंगे, आप देख लीजिएगा। लेकिन आज हम इस वीडियो में ये जिक्र करेंगे कि आखिर जसकरण ने कैसे एक करोड़ के सवाल को सही सवाल का जवाब दिया और सात करोड़ पर क्या प्रॉब्लम आ गई थी, आखिर सवाल था क्या। आज के इस वीडियो में हम यही समझेंगे। जसकरण एक बड़े गरीब और आम परिवार से आते हैं, बिल्कुल आपकी तरह। इनके घर में जो काम होता है वो बेसिकली रेड़ी पर खाना लगाना, छोला चावल और दही चावल ये सब लगाया जाता है। खुद किसान के घर से हैं और यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, तैयारी करते हैं सिविल सर्विसेज की। 2024 में पहला अटेम्प्ट है, कॉलेज में है आपके ही तरह। आप देखिएगा क्या मिसाल है इनकी, क्या कॉन्फिडेंस है, क्या ज्ञान है। आज देखते हैं इसमें सिविल सर्विसेज की तैयारी में दोस्तों हमें हर चीज की जरूरत पड़ती है और सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल प्ले करता है वो मेंटोरशिप है, वो गाइडेंस है। और हर दफा मैं अपने वीडियो में ये रिपीट करता रहता हूं कि मुझे पता है आपको गाइडेंस की जरूरत है। हर एक शिष्य को जिसका लक्ष्य बहुत ऊंचा है, कुछ पाना चाहता है, एक गुरु की तलाश में हमेशा रहता है। और अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं या कॉलेज में हैं या फुल टाइम या जॉब कर रहे हैं, मैरिड हैं, तो कमेंट सेक्शन में जाइए और गूगल फॉर्म फिल करिए। जब गूगल फॉर्म आप फिल करेंगे तो आप, हम लोग आपको कनेक्ट करेंगे, हमारी टीम आपको कनेक्ट करेगी कि आखिर आपको प्रॉब्लम कहां आ रही है तैयारी में। आपके पास सब कुछ हो सकता है, अ, किताबें, वीडियो लेक्चर्स, अ, रिवीजन के नोट्स, सब कुछ है, लेकिन क्या नहीं है? मेंटोरशिप नहीं है, और वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, है ना। तो कमेंट सेक्शन में जाएं, आप गूगल फॉर्म को फिल करें और फिर हमारी टीम आपसे कनेक्ट करेगी। अपने प्रॉब्लम स्पेसिफिकली मेंशन जरूर करिएगा, है ना। चलिए देखते हैं आखिर यूपीएससी एस्पिरेंट से वो एक करोड़ और सात कलोल, सात करोड़ का सवाल क्या प्रश्न पूछा गया था, है ना। तो इस स्लाइड में हम लोग बाद में आएंगे, पहले इस स्लाइड पर चलते हैं। चलिए, सवाल क्या था, ये रहा आपके स्क्रीन पर। Who was the Viceroy of India when the capital of India was shifted from Calcutta to Delhi? अगर हम इसको हिंदी में करें तो जब भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी तब भारत के वाइसरॉय कौन थे? अच्छा, पहला ऑप्शन क्या है? लॉर्ड कर्जन, दूसरा लॉर्ड हार्डिंज, तीसरा लॉर्ड मिंटो और चौथा लॉर्ड रेडिंग।
यह सवाल था, एक करोड़ रुपए का सवाल है। यूपीएससी में ऐसे सवाल नहीं आते हैं, बड़े कम आते हैं, दो तीन आ जाएंगे वन वर्ड वाले, लेकिन यूपीएससी में इससे भी टफ, इससे भी फैक्चुअल काफी ज्यादा बड़े-बड़े सवाल आते हैं। यह सवाल पीसीएस में आ सकता है, यह सवाल वनडे एग्जाम में आ सकता है, लेकिन यूपीएससी में इससे टफ। तो सोचिए, आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, आपका जज्बा कितना बड़ा होना चाहिए, कितना आपको गुरूर होना चाहिए अपने नॉलेज पे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक यूपीएससी एस्पिरेंट, एक आईएएस एस्पिरेंट इस सवाल को एकदम तोड़ देगा, तोड़ के जोड़ के फिर मिला के दे देगा। इसने, जसकरण ने जिस तरीके से इस पूरे सवाल की व्याख्या की है, देखने लायक है। आप अगर, आपके पास अगर सोनी लिव वगैरह ऐप है भैया, तो जरूर देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि बहुत इंस्पायरिंग है जिस तरीके से इसने बताया कि लॉर्ड कर्जन क्यों नहीं हो सकते, लॉर्ड रेडिंग क्यों नहीं हो सकते, लॉर्ड मिंटो और लॉर्ड हार्डिंज में क्या डिफरेंस है और दोनों में क्या डिफरेंस आया कि ये नहीं हो सकता। सब कुछ बता दिया अमित जी को, और अमित जी हम्म हाँ हम्म करते रहे। तो ये होता है कि यूपीएससी एस्पिरेंट घोल के पी जाना, एकदम कहानी की तरह याद कर लेना। लॉर्ड कर्जन क्यों नहीं हो पाएंगे? क्योंकि 1906 में ये बंगाल के पार्टीशन पे बहुत बड़ा रोल प्ले किया था, उस समय ये वॉइसरॉय थे, तो ये तो हो ही नहीं सकते। लॉर्ड रेडिंग की बात करें तो ये 1920s के बाद वॉइसरॉय बने। रही बात लॉर्ड मिंटो और लॉर्ड हार्डिंज में, लॉर्ड मिंटो का नाम आपने सुना होगा, Lord Minto, Morley Minto reform. Lord Minto को कहा जाता है father of communal electorate in India, मतलब कि इनकी वजह से जो मुस्लिम मेजॉरिटी उस टाइम पे थी, जो मुस्लिम लीग थी, उनको इलेक्टोरेट मिला, मतलब उन लोगों की प्रतिनिधि जो है वो अब इलेक्शन में खड़े हो सकते थे और वहीं से, वहीं से धर्म के आधार पर वोट बंटने लगे थे। 1906 में मुस्लिम लीग में मोरले मिंटो रिफॉर्म के पास, मोरले मिंटो जी के पास आई। मोरले सेक्रेटरी थे उस टाइम पे, मिंटो साहब तो वाइसरॉय थे। ये लोग आए और डिस्कशन हुआ कि भाई हम लोग जो है क्या चाहिए हमें, हमें चाहिए एक अलग इलेक्टोरेट, हिंदू का अलग, मुस्लिम का अलग, और हम अपने प्रतिनिधि खड़ा करेंगे तो हमें लोग अलग से वोट देंगे ताकि हम अपने समुदाय और धर्म के प्रति कुछ विशेष कार्य बना सकें, विशेष नियम बना सकें। तो यहां से शुरू होता है भारत में रिलीजन के प्रति, धर्म के प्रति अलग-अलग वोट देना। खैर तब नहीं तो आगे जाते हो ही जाता। तो मोरले मिंटो रिफॉर्म तब हुआ था 1906 में, जब Lord, Lord Hardinge right answer है, इसका बी होगा राइट आंसर। अब लॉर्ड हार्डिंज राइट आंसर क्यों होगा, मुझे इसको कैसे याद है, क्योंकि इनको, इन पर अटैक हुआ था, एक असैसिनेशन का प्रयास किया गया था। अब ये कौन किया था, अब आप सोच के देखिए, मुझे याद कैसे था कि कलकत्ता से दिल्ली ट्रांस, मतलब कलकत्ता से दिल्ली जब हमारा कैपिटल ट्रांसफर हुआ, कलकत्ता के लोगों को बहुत गुस्सा आया और लॉर्ड हार्डिंज पे अटैक कर दिया। मुझे तो ऐसे याद आया था। तो बेसिकली अटैक कौन करवाया था, रास बिहारी बोस, जो उस टाइम पर बहुत ज्यादा क्रांतिकारी थे और नेशनलिस्ट थे, नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था और बहुत बड़ा रोल था उनका वैसे भी। सो, उन्होंने अटैक करवाया था, दिल्ली में अटैक करवाया था 1912 में, 26 23 या 26 दिसंबर 1912 में अटैक करवाया था इन पे और चांदनी चौक में ही अटैक हुआ था। उससे मुझे याद आता है कि लॉर्ड हार्डिंग जो है 1911 1912 उस टाइम पे ये वॉइसरॉय थे जब भारत आ, में कैपिटल जो है कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट किया गया था। तो इस तरीके से हम याद कर सकते हैं। और अगर आ, आ, सवाल अगर यहां पर यह आता ना कि दिल्ली कॉन्स्पिरेशन केस या लाहौर कॉन्स्पिरेशन केस में कौन सा वाइसरॉय था, तो मजा आता, मतलब तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन जाता यूपीएससी के लेवल का। बहरहाल समझ में तो आ ही गया होगा आपको क्या है, ठीक है। सो ये है सही जवाब लॉर्ड हार्डिंग। और लॉर्ड हार्डिंग जो है वो वाइसरॉय ऑफ इंडिया थे, ब्रिटिश इंडिया कैपिटल के। इन इन्होंने 1910 से 1916 के का कार्यकाल निभाया। उसके बाद चैम्सफोर्ड आ गए। चैम्सफोर्ड के दौरान ही जलियांवाला बाग कांड हुआ। Transfer of capital from Calcutta to Delhi, ये मेजर इंसिडेंट हुआ था इनके दौर में, और हिंदू महासभा का गठन हुआ था 1915 में। अब आइए देखते हैं सात करोड़ रुपए का सवाल क्या है भाई, दस करोड़, सात करोड़। अगला सवाल आता है सेवन करोड़ रुपीस का। सेवन करोड़ का क्या सवाल है? According to Padma Purana, which king had to live as a tiger for hundred years due to a deer's curse? Padma Purana के हिसाब से कौन सा ऐसा राजा था जिसको एक हिरण ने सौ साल बाघ रहने का श्राप दिया? इनमें से कौन सा राजा था? इनको इसका उत्तर नहीं पता था, इन्होंने क्विट कर दिया और एक करोड़ रुपए लेके चले गए। अगर ये गलत अटेम्प्ट करते तो साढ़े तीन लाख रुपए घर लेकर जाते, तो बुद्धिमत्ता दिखाई और एक करोड़ रुपए जीत के गए। इस सवाल का इन्होंने गलत जवाब दिया था, जो कि मितावादिवा था, जो कि पहले ही क्विट कर चुके थे। और Prabha Prabhanjan is the right answer. तो इसका बेसिकली मुझे मुझे भी बिल्कुल आइडिया नहीं था और आसपास के लोगों को भी आइडिया नहीं था मेरे घर में, क्योंकि ये पुराण से रिलेटेड है। ये एक आ, पूरा भारत दर्शन के अंदर ये पद्म पुराण आता है। सो पद्म पुराण में ये कहा जाता है, कहानी ये थी कि ये जो प्रभंजन राजा थे अपने राज में, जब ये राजा थे तो ये शिकार पे निकले अपने एरिए में निकले। उसके बाद इन्होंने हिरण को देखा, बहुत सुंदर मृग था, हिरण था, इन्होंने उसको तीर चला के मार दिया। वो हिरण उस वक्त अपने बच्चे को दूध पिला रही थी। सोचो कितना, वो हिरण अपने बच्चे को दूध पिला रही थी। वो मरते मरते इन राजा को श्राप दी कि अगले सौ साल तक तुम बाघ जैसे जियोगे। यही छोटी सी कहानी है और यही सात करोड़ रुपए का सवाल था भैया, सात करोड़। तो और बढ़िया सवाल हो सकता था, थोड़ा पॉलिटिकली, जियोपॉलिटिक्स, थोड़ा हिस्ट्री से रिलेटेड, लेकिन आ, कोई बात नहीं। यूपीएससी के पर्सपेक्टिव में आ, ये सवाल और भी अच्छा हो सकता था, है ना। तो आप अगर सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने आप को बहुत कम मत समझिए, सेल्फ डाउट मत करिए। आपकी नॉलेज बहुत ऊपर है, बहुत ज्यादा एनालिटिकल है, ना कि सिर्फ वन वर्ड वाले क्वेश्चंस की, बहुत एनालिटिकल है, ठीक है। आपको तो पूरी कहानी पता है यार। वैसे ही जैसे सिविल सर्विसेज के एग्जाम में आप हमेशा से ये चाहते थे कि आपको एक ऐसा कोर्स मिले जो कि प्रीलिम्स भी हो, मेंस भी हो, सीसैट भी हो, प्रिंटेड बुक भी मिले, दो साल की वैलिडिटी हो और लाइव लेक्चर्स हो, रिकॉर्डेड लेक्चर्स हो, ई बुक्स मिले, दो सौ से ज्यादा टेस्ट सीरीज, भाई सब कुछ आपको मिल जाएगा इसमें। जो जो आपकी डिमांड्स थी वो हमने पूरी कर दी है इसमें। ये है एनरोलमेंट फी, ये है कोड, उस कोड से यूज कर सकते हैं। नया बैच है, आठ बजे से बैच चालू हो जाए है, मतलब रात में शाम को, और ये और भी कम दाम में, मतलब कि और भी कम फीस की हो सकती है अगर आप जय हिंद नाम का कोड यूज करोगे तो। आप कमेंट करके जरूर बताइए ये वीडियो कैसा लगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो ये इसका बैच का लिंक दिया हुआ है, उसमें आप एनरोल कर सकते हैं। और ये भी जरूर बताइएगा कि वो एक करोड़ और सात करोड़ रुपए का प्रश्न क्या आपको आता था या नहीं, क्या आप हकदार थे एक करोड़ के? I am sure आपको आता होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि प्रश्न कैसा था और आपको आता था या नहीं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।